नमस्कार शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर आदेश शक्ति राय आज आपसे Beejganitiya Vyanjak,Chr va Achr Pad प्रकरण पर चर्चा करूंगी। चर्चा के जो प्रमुख बिंदु हैं वह इस प्रकार हैं। चर व अचर पद क्या होते हैं, Beejganitiya Vyanjak का अर्थ क्या है, Beejganitiya Vyanjak के उदाहरण समझेंगे हम, Beejganitiya Vyanjak के विभिन्न अंगों के बारे में जानेंगे, व्यावहारिक रूप से व्यंजकों का प्रयोग कैसे करते हैं यह देखेंगे, Beejganitiya Vyanjak कितने प्रकार के होते हैं तथा समान या सजातीय और असमान विजातीय पद क्या होते हैं। विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि जो अक्षर संख्याओं को दर्शाने के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं अक्षर संख्या या बीज कहलाते हैं। गणित की वह शाखा जिसमें बीजों के प्रयोगों से समस्याएं हल की जाती हैं बीजगणित कहलाता है। अतः बीजगणित गणित की वह शाखा है जिसमें संख्याओं को अक्षरों या चिन्हों द्वारा निरूपित किया जाता है, परंतु संक्रिया चिन्ह वही रहते हैं जिनका प्रयोग अंकगणित में होता है। जैसे कि किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई के गुणनफल से उसका क्षेत्रफल प्राप्त होता है। इस तथ्य को हम छः इक्वल टू ल गुणे च से निरूपित कर सकते हैं, जहां लंबाई और चौड़ाई दोनों का मान कोई भी संख्या हो सकती है। हम देखते हैं पहले कि चर या अचर पद क्या है। हम जानते हैं कि वृत्त का जो व्यास होता है वह त्रिज्या का दुगुना होता है, इसको दो गुणित त्रिज्या लिख सकते हैं। अब हम इस तालिका में देखते हैं कि जैसे जैसे त्रिज्या का मान बदलता जाएगा उसका जो व्यास है वो चेंज होता जाएगा। अगर हम त्रिज्या दो है तो दो गुणे तीन उसका व्यास छः होगा। आर का मान अगर हम चार कर दें तो डायमीटर आठ हो जाएगा। उपरोक्त सारणी से हमने देखा कि आर का मान बदलने पर डी का मान भी बदल जाता है, अर्थात आर तथा डी के मान तो बदल जाते हैं किंतु दो नहीं बदलेगा। दूसरा उदाहरण देखते हैं। एक कार 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है। कार द्वारा चली गई दूरी चाल एवं समय में निम्नांकित संबंध हैं। दूरी इक्वल टू चाल गुणे समय, एस बराबर चाल यहाँ पर 30 है तो 30 गुणे टी हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि अगर समय घंटे में एक हो तो दूरी कितनी चलेगी, वो 30 किलोमीटर। अगर समय दो घंटा हो तो 30 गुणे दो, दो घंटे में 60 किलोमीटर जाएगा। और अगर हम समय को तीन घंटा कर दें तो 30 गुणे तीन उसकी दूरी 90 किलोमीटर हो जाएगी।
उपरोक्त दोनों तालिकाओं में हम देखते हैं कि कुछ राशियों का मान विभिन्न परिस्थितियों में बदलता रहता है और कुछ का मान परिस्थिति के अनुसार नहीं बदलता है। जिनका मान परिस्थिति के अनुसार बदलता है वे चर तथा जिनका मान नहीं बदलता है वे अचर कहलाती हैं। अर्थात चर एक अक्षर संख्या है जिसके कई मान हो सकते हैं, जबकि अचर का मान स्थिर रहता है। तालिका एक में आर और डी चर हैं तथा दो अचर हैं। इसी प्रकार तालिका दो में टी और एस चर हैं तथा थर्टी अचर है। बीजगणित में हम साधारणतः अचर राशियों के लिए ए, बी, सी और चर राशियों के लिए एक्स, वाई, जेड का प्रयोग करते हैं। जैसे two x y plus three में दो और तीन अचर हैं, जबकि एक्स एंड वाई चर हैं। अब हम देखते हैं कि ये बीजगणितीय व्यंजक क्या होते हैं। विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि अंक गणित में हम जैसे दो गुणे पाँच धन चार या पाँच धन चार गुणे तीन जैसे व्यंजकों से परिचित हैं। इन व्यंजकों को बनाने के लिए संख्याओं एवं चार संक्रियाओं योग, व्यवकलन, गुणन तथा विभाजन का प्रयोग किया जा सकता है। व्यंजकों को चरों का प्रयोग करके भी प्राप्त किया जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि राम के पास पैंतालीस रुपये हैं, उसने कुछ रुपए मोहन को दे दिए। मान लीजिए कि राम ने मोहन को एक्स रुपए दिए, तो राम के पास कुल कितने रुपए बचे? 45 माइनस एक्स रुपए उसके पास शेष बचे। दूसरा उदाहरण देखते हैं। राधिका रमा की छोटी बहन है। राधिका रमा से छः वर्ष छोटी है। क्या राधिका की आयु को पदों में व्यक्त किया जा सकता है? तो यहाँ पर हम देखते हैं कि मान लें कि रमा की आयु क्या है, वाई वर्ष है। दिया है कि राधिका रमा से छः वर्ष छोटी है, अतः राधिका की आयु कितनी हो जाएगी, वाई माइनस सिक्स। उपरोक्त उदाहरणों में 45 माइनस एक्स तथा y minus six ही क्या है, बीजगणितीय व्यंजक हैं। अब हम अगर इसकी परिभाषा देखें तो बीजगणितीय व्यंजक एक गणितीय वाक्यांश है जिनमें चर जैसे x या y और योग, व्यवकलन, गुणन, विभाजन की संक्रियाएं शामिल होती हैं। इसमें बराबर का चिन्ह नहीं होता है, जो इन्हें बीजगणितीय समीकरणों से अलग बनाता है। व्यंजक a plus पाँच चर a में पाँच जोड़ने पर बनता है। व्यंजक फोर एन चर n में चार से गुणा करके बनता है। व्यंजक x minus Y चर x से चर y को घटाने पर बन रहा है क्रमशः। जैसा कि हम जानते हैं कि चर विभिन्न मान ले सकते हैं, इनका कोई निश्चित मान नहीं होता है, परंतु ये हैं तो संख्याएं ही।
इसी कारण से अन्य संख्याओं की तरह इन पर योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन की संक्रियाएँ भी की जा सकती हैं। बीजीय व्यंजकों का मान निकालना तभी संभव है जब चर का मान ज्ञात हो। अब हम देखते हैं कि बीजीय व्यंजक कैसे बनता है। जैसे व्यंजक y plus nine y में नाइन जोड़ने पर बन जाएगा, x upon three x को तीन से भाग देने पर, t minus three T में से तीन घटाने पर, थ्री एक्स प्लस फोर पहले x को तीन से गुणा करके प्राप्त गुणनफल में चार जोड़ने पर, माइनस सिक्स बी बी को माइनस सिक्स से गुणा करने पर, थ्री वाई माइनस टू पहले y को टू से गुणा करके प्राप्त गुणनफल में से दो घटाने पर बन जाएगा। व्यवहारिक रूप से व्यंजकों का प्रयोग कैसे करते हैं, साधारण बातचीत की भाषा से हम कैसे व्यंजक बना सकते हैं उसकी चर्चा हम करेंगे। जैसे मान लीजिए कि राधा के पास रहीम से पाँच पेंसिल कम है, तो यहाँ पे चर डिसाइड कर लेते हैं पहले कि मान लीजिए रहीम के पास एक्स पेंसिल है, तो राधा के पास रहीम से पाँच कम है, तो राधा के पास कितनी पेंसिल हो जाएगी, एक्स माइनस फाइव पेंसिल है। मोहन की आयु राम की आयु से तीन गुनी है। मान लीजिए कि राम की आयु वाई वर्ष है, तो मोहन की आयु उससे तीन गुनी है, तो कितनी हो जाएगी, तीन वाई वर्ष हो जाएगी। आज से छः वर्ष पहले अमीना की आयु क्या थी, तो इसमें मान लें कि अमीना की आयु वर्तमान एक्स वर्ष है, तो आज से छः वर्ष पहले अमीना की आयु कितनी हो जाएगी, एक्स माइनस सिक्स हो जाएगी। पीटर के पिता की आयु पीटर की आयु के तिगुने से दो वर्ष अधिक है। मान लीजिए पीटर की आयु पी है, तो पीटर के पिता की आयु कितनी हो जाएगी, तिगुने में दो जोड़ देंगे, तो तिगुना करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, पी में तीन से गुणा करेंगे तो थ्री पी आ जाएगा और उसमें दो जोड़ देंगे तो पिता की आयु कितनी हो जाएगी, थ्री पी प्लस टू वर्ष हो जाएगी। हम देखते हैं एक व्यंजक के कितने विभिन्न अंग कौन-कौन से हैं। तो उदाहरण के तौर पर अगर हम फाइव एन प्लस एट लिए तो इसमें फाइव क्या है, गुणांक है, किसमें गुणा हुआ है, चर एन में, प्लस क्या है यहाँ पे, संक्रिया है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है, और एट क्या है, एक अचर राशि है जो कि परिवर्तित नहीं होगी, इसलिए यह आठ अचर है, एन का मान परिवर्तित होता रहेगा, हम भिन्न भिन्न मान एन के रख सकते हैं, तो ये क्या है, चर है। क्रमशः कोई भी संख्या, जैसे हमने आठ लिया है या यहाँ कोई भी संख्या हो सकती है, वो क्या है, अचर है। चर को हम एक्स वाई जेड से लिखते हैं और संक्रियाएं हमारी कौन कौन सी यूज़ होंगी, जोड़, घटाना, गुणा और भाग। इस तरह से इन सबको मिला के बीजी व्यंजक हम बहुत सारे बना सकते हैं। उदाहरण के स्वरूप पे two x plus three y plus five यहाँ पर बनाया गया है।
अब ये Beejganitiya Vyanjak के कितने प्रकार हैं, इसको अगर हम देखें तो यह एक पद, द्विपद, त्रिपद या बहुपद में बांट सकते हैं। एक पदीय व्यंजक वह बीजीय व्यंजक हैं जिनमें केवल एक पद हो, जैसे three x y comma four x three z square इत्यादि। ये सब क्या हैं, एक पदीय व्यंजक हैं, इनमें बस एक ही पद हैं। द्विपद ऐसे व्यंजक जिसमें केवल दो पद हों और वे असमान हों, द्विपद कहलाता है। जैसे three x y plus eight, four x plus three y, x y plus two z इत्यादि क्या हैं, ये द्विपद व्यंजन हैं। वह व्यंजक जिसमें तीन असमान पद हों त्रिपद कहलाता है। उदाहरण स्वरूप two a plus three b minus six. बहुपद सामान्यतः दो या दो से अधिक पद वाले व्यंजक को बहुपदीय व्यंजक कहते हैं। उदाहरण के तौर पे x y plus y z plus z x एक क्या है, बहुपद व्यंजक है, क्योंकि इसमें दो या दो से अधिक पद हैं। अब हम देखते हैं कि सजातीय या असमान विजातीय पद क्या होते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हम देखें कि व्यंजक six x y minus five x plus eight x y minus seven में पद सिक्स एक्स वाई के गुणनखंड सिक्स एक्स और वाई हैं तथा एट एक्स वाई के गुणनखंड एट एक्स और वाई हैं। इस प्रकार इनके बीजीय गुणनखंड एक समान हैं, इसलिए ये समान पद हैं। सजातीय पदों को जोड़कर व्यंजक को सरल किया जा सकता है, है ना। जिन पदों के बीजीय गुणनखंड समान होते हैं वे समान पद कहलाते हैं। उनके संख्यात्मक गुणांक अलग-अलग हो सकते हैं, जैसा कि हमने ऊपर के उदाहरण में देखा सिक्स एक्स वाई और एट एक्स वाई में इनका संख्यात्मक गुणांक सिक्स और एट अलग-अलग हैं, लेकिन बाकी उनके पद क्या हैं, एक समान है, इसलिए ये सजातीय या इनको समान पद कहते हैं। पुनः देखें उसी उदाहरण को, six x y minus five x plus eight x y minus seven में से पद सिक्स एक्स वाई और माइनस फाइव एक्स में भिन्न भिन्न बीजीय गुणनखंड हैं। इनके क्या हैं, इनके गुणनखंड करने पे एक समान खंड नहीं है, इसलिए ये क्या है, असमान पद हैं। जिन पदों के बीजीय गुणांक आपस में समान नहीं होते हैं उन्हें असमान पद कहते हैं। बीजीय व्यंजकों के मान कैसे ज्ञात करेंगे? बीजीय व्यंजकों का मान उसे बनाने वाले चरों के मान पर निर्भर करता है। अनेक परिस्थितियों में व्यंजक के मान को ज्ञात करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे एक बीजीय व्यंजक अगर हम ए स्क्वायर लें, जहाँ पर ए सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा, ए स्क्वायर वर्ग सेंटीमीटर होगा।
यहाँ यदि हम ए इक्वल टू दस सेंटीमीटर रखते हैं तो वर्ग का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? दस वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। इसी तरह ए के भिन्न भिन्न मानों पर हमको वर्ग का क्षेत्रफल भिन्न भिन्न मिलता रहेगा। इसीलिए किसी भी बीजीय व्यंजक का मान निकालने के लिए उस चर के जब हम भिन्न भिन्न मान रखते हैं तो उस बीजीय व्यंजक का मान हम ज्ञात कर पाते हैं। अब सारांश रूप में देखते हैं कि इस पूरे परिचर्चा में हमने क्या क्या चर्चा किया। पहली बात हमने कही कि बीजगणित अंकगणित का सामान्यीकरण है। इसमें संख्याओं को अक्षर या प्रतीकों के रूप में निरूपित करते हैं। प्रत्येक संख्या अचर होती है तथा अक्षरों या प्रतीकों को विभिन्न स्थितियों में भिन्न भिन्न मान हो सकते हैं। ऐसी अक्षर संख्याएं जिनका संख्यात्मक मान विभिन्न परिस्थितियों में बदलता रहता है चर कहलाती हैं। वे अक्षर संख्याएं जिनका संख्यात्मक मान हर परिस्थिति में अपरिवर्तित रहता है अचर कहलाती हैं। चरों और अचरों से बीजीय व्यंजक बनते हैं। व्यंजक बनाने के लिए चरों और अचरों पर योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन की संक्रियाएं की जाती हैं। व्यंजक पदों से मिलकर बनते हैं। फिर हमने देखा कि एक या अधिक पदों से बना व्यंजक एक बहुपद कहलाता है। विशिष्ट रूप से एक पद वाला व्यंजक एक पदी, दो पद वाला व्यंजक द्विपद और तीन पदों वाला त्रिपद व्यंजक कहलाता है। ऐसे पद जिनमें बीजीय गुणनखंड एक जैसे हों समान पद तथा भिन्न भिन्न बीजीय गुणनखंडों वाले पद असमान पद कहलाते हैं। धन्यवाद।